नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep. दोस्तों आज हम लोग चर्चा करेंगे डेली Current Affairs की, जिसमें खबरें होंगी 24 दिसंबर 2020 की, जो कि आपके आगामी परीक्षा SSC, CHSL, CGL, Delhi police, UPSI, Bihar SI, Rajasthan police, all competitive exam, यानी सभी प्रकार की परीक्षाओं के लिए यह लाभदायक सिद्ध होगा। इसके साथ साथ स्टेट सर्विसेज में भी यह हेल्प करेगा। तो आइए दोस्तों एक एक करके आज चर्चा करते हैं। राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है, Tamil Nadu government give permission to organise Jallikattu. यहाँ पर देखिए बैल की फोटो दिखाई गई है। यह उत्सव के रूप में मनाते हैं, लोकप्रिय खेल है। तमिलनाडु सरकार ने राज्य के लोकप्रिय खेल जल्लीकट्टू के अगले महीने आयोजन की अनुमति दे दी है। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण मद्देनजर दिशा निर्देश, इसकी गाइडलाइन जारी की जाएगी दोस्तों, जिसके साथ इस गाइडलाइन के साथ ही यह पारंपरिक खेल या लोकप्रिय खेल आयोजित किया जाएगा। तो जल्लीकट्टू के लिए अधिकतम 300 प्रतिभागियों को, एक अन्य खेल है इरुधु विदुम निगाची के लिए अधिकतम 150 प्रतिभागियों की अनुमति दी गई है। दोस्तों यह अलंगनल्लूर और पलामेडु तमिलनाडु के वे क्षेत्र हैं जहां सदियों से इस खेल का आयोजन हो रहा है। जल्लीकट्टू एक पारंपरिक खेल है, यह पोंगल के समय आयोजित होता है। तमिलनाडु में जनवरी में फसलों की कटाई के समय पोंगल मनाया जाता है, तो ये ध्यान रखेंगे। इसी तरह से कर्नाटक में कंबाला है, इसी तरह से स्पेन में बुल फाइटिंग होती है, वहां पे भी जो है यह खेल बहुत प्रचलित है। तो ऐसे कनेक्ट करके कभी-कभी आप लोग परीक्षाओं में आ जाता है, तो इसे ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दूसरी जो महत्वपूर्ण खबर है, successful test of M R S A M missile, यानी M R S A M missile का मतलब क्या हुआ? Medium range surface to air missile. दोस्तों याद रखेंगे कि भारत ने मध्यम दूरी की जमीन से हवा, ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है, यानी सरफेस टू एयर में मार करने वाली missile medium range surface to air missile का चांदीपुर के एल सी थ्री यानी लॉन्च कॉम्प्लेक्स थ्री से इसका सक्सेसफुल परीक्षण किया गया। यह मिसाइल ध्यान रखेंगे 70 किलोमीटर के दायरे में आने वाली किसी भी मिसाइल, लड़ाकू विमान, हेलीकॉप्टर, ड्रोन, निगरानी विमानों को मार गिराने में पूरी तरह से सक्षम है। इसकी सबसे बड़ी यह खासियत है कि यह हवा में एक साथ आने वाले कई टारगेट या दुश्मनों पर 360 डिग्री घूमकर एक साथ हमला कर सकती है। और इस मिसाइल का 2019 में नौसेना के युद्धपोत से परीक्षण किया गया था। तो दोस्तों चांदीपुर ये कहाँ है? उड़ीसा में है। चांदीपुर के एल सी वन से सबसे पहले बंसी नामक एक मिसाइल को पहले हवा में दागा गया, फिर इसके चंद मिनटों बाद इस मिसाइल को हवा में दागा गया, फिर M R S M missile ने सटीक निशाना लगाते हुए बंसी को हवा में ही ध्वस्त कर दिया। तो यह जो है ध्यान रखेंगे, कि यह जो परीक्षण किया गया कैसे किया गया। अब यहां पर जानना आवश्यक है कि इस मिसाइल को किसने असेंबल किया है। तो मिसाइल को इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री के सहयोग से, यही प्रश्न बन जाएगा कि इस मिसाइल को किस देश के सहयोग से असेंबल किया गया है, बनाया गया है। सहयोग से डीआरडीएल हैदराबाद और डीआरडीओ ने संयुक्त रूप से इसे विकसित किया है। भारत डायनामिक्स लिमिटेड में ध्यान रखेंगे एमआरएसएम का निर्माण किया गया है। परीक्षण के मौके पर रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ तथा अंतरिम परीक्षण परिषद जिसे आईटीआर कहते हैं, इससे जुड़े वरिष्ठ नागरिकों यानी अधिकारियों और वैज्ञानिकों का दल इसमें मौजूद था। दोस्तों, केंद्र सरकार ने 1980 के आसपास सैन्य मिसाइल टेस्ट रेंज के विकास के लिए, इसके डेवलपमेंट के लिए जगह की खोज शुरू कर दी थी। कब? 1980 में ही, तो यह याद रखेंगे। फिर तब अग्नि मिसाइल पर काम चल रहा था। इस बीच रक्षा अनुसंधान यानी डीआरडीओ ने उड़ीसा स्थित बालासोर जिले के चांदीपुर में प्रूफ एंड एक्सपेरिमेंट एस्टैब्लिशमेंट सुविधा का विकास किया। In 1986 the government of India decided to develop a national test range near Baliapal. ध्यान रखेंगे ये भी महत्वपूर्ण, तो यानी भारत सरकार ने 1986 में बालासोर जिले में ही बालियापाल के पास नेशनल टेस्ट रेंज विकसित करने का निर्णय लिया। हालांकि 1995 में इस निर्णय को कैंसिल कर दिया गया था। फिर चांदीपुर के लॉन्च कॉम्प्लेक्स 3 के करीब अब्दुल कलाम द्वीप, जिसे व्हीलर द्वीप के नाम से जाना जाता था दोस्तों, अब इसे कलाम द्वीप के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों लॉन्च कॉम्प्लेक्स 4 के निर्माण का काम शुरू किया गया। इन्हें एकीकृत परीक्षण रेंज यानी आईटीआर नाम दिया गया। यहां मिसाइलों को परीक्षण व मूल्यांकन संबंधी सभी आधुनिक सुख सुविधाएं उपलब्ध हैं। दोस्तों यहीं से नाग, बहुत सारे जो मिसाइलें हैं, अग्नि, पृथ्वी, सब का परीक्षण यहीं से किया गया है। अब बढ़ते हैं next, India's first gender data hub. तो दोस्तों यूएन वुमेन, अब यहां पर देखिए यही प्रश्न बन जाएगा कि किसके साथ, यूएन वुमेन यानी संयुक्त राष्ट्र महिला संगठन और केरल सरकार ने भारत के पहले लिंग डाटा हब की स्थापना के लिए आपस में आए हैं, एक दूसरे का सहयोग किया, मतलब भारत का सहयोग किया है। केरल के मुख्यमंत्री कौन है यह भी याद रखना, पिनाराई विजयन है, की उपस्थिति में इस समझौते पर एमओयू यानी ज्ञापन समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। सहयोग के तीन प्रमुख क्षेत्र हैं जैसा कि समझौता ज्ञापन में दिया गया है। The gender park में जेंडर डाटा सेंटर की स्थापना होगी, लिंग समानता पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के दूसरे संस्करण का शुभारंभ और लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण पर वैश्विक मानक ढांचों पर यह कह सकते हैं कि इसकी जो कार्यकाल कामकाज है इसको और बढ़ाया जाएगा, यानी इसमें मतलब इंगेज किया जाएगा। दोस्तों आप समझ सकते हैं कि वुमेन एम्पावरमेंट, लैंगिक असमानता, यह सब आज भी अगर देखा जाए तो हमारे देश में या वैश्विक स्तर पर, यानी अभी देखिए कि एक रिपोर्ट आई थी कोरोना नामक महामारी में डब्ल्यू एच ओ की हैरत अंगेज करने वाली रिपोर्ट, साथ साथ संयुक्त राष्ट्र संघ ने भी रिपोर्ट दिया कि इस कोरोना महामारी से विश्व के विभिन्न देशों में घरेलू हिंसा से ग्रसित हो रही हैं महिलाएँ। तो इन महिलाओं को, यानी इनको जैसे कार्य में सहभागिता, वो महिला सशक्तिकरण, इन सब की, यानी ये बहुत अच्छी पहल है केरल सरकार की और भारत के पहले लिंग डाटा हब की स्थापना कौन करेगा? केरल सरकार, वो भी किसकी सहयोग से? यूएन वोमेन के। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, यानी महिलाओं के उत्थान की ओर यह एक कह सकते हैं महत्वपूर्ण कदम होगा। अब बढ़ते हैं यहां पर, देखिए थोड़ा सा जान लीजिए कि लिंग डाटा हब के बारे में। तो जेंडर हब नवंबर 2015 में आयोजित जेंडर इक्वालिटी पर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के माध्यम से स्थापित लक्ष्यों पर आधारित है। यह महत्वपूर्ण बिंदु है, ध्यान रखेंगे। और यह सहयोग जेंडर पार्क के माध्यम से केरल के सामाजिक न्याय विभाग द्वारा शुरू की गई लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण। अब देखिए दोस्तों, केरल से ही क्यों शुरू किया गया, यह भी आपके मन में विचार आ रहा होगा। तो अब यहीं पर जान लीजिए, अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस भारत की जो लिटरेसी रेट भी है वह सबसे ज्यादा, यानी सबसे ज्यादा साक्षर महिलाएं कहां हैं? तो केरल में ही हैं। सेक्स रेशियो यानी लिंगानुपात कहां का सबसे अधिक है? तो केरल का है। ये एक हजार चौरासी यानी one thousand eighty four one thousand यानी एक हजार पुरुषों पर यहां एक हजार चौरासी महिलाएं हैं। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में केरल काफी, मतलब कह सकते हैं सर्वोच्चतम स्थान पर है दोस्तों। तो इसीलिए देखिए कि यहां पर वोमेन एम्पावरमेंट के लिए विभिन्न प्रकार के कार्य नित नए किए जाते रहते हैं, तो ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं अंतर्राष्ट्रीय मामलों में, Netanyahu government falls in Israel. दोस्तों इजराइल के प्रधानमंत्री यहां पर देख रहे हैं चित्र, सर झुक गया है बेंजामिन नेतन्याहू जी का, सरकार इनकी गिर गई है, अल्पमत में आ गई है। इस तरह दो साल के अंदर चौथे आम चुनाव की तरफ बढ़ गया है। अब संभावना है कि 23 मार्च को, अब देखिए यहां पर एक पॉइंट ये भी याद रखना, कभी-कभी संसद का नाम पूछ लेता है कि वहां जैसे जापान की संसद को डाइट कहा जाता है, तो इसी तरह से इजराइल की संसद का नाम क्या है? नेसेट है। ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। इजराइल और बहुत ही शक्तिशाली देश है, छोटा सा देश है, विकसित देश है, इसकी टेक्नोलॉजी भी बहुत अच्छी है और भारत के साथ इसके काफी अच्छे संबंध हैं। तो बेंजामिन नेतन्याहू सरकार 23 दिसंबर की तय सीमा के भीतर ही संसद से बजट पास नहीं करा पाई, जिसकी वजह से नेसेट के स्पीकर येरेन लेविन ने संसद को भंग करने का ऐलान कर दिया। दोस्तों इसके जो विपक्षी नेता हैं बेनी गैंट्ज के साथ मिलकर सरकार बनाई थी, लेकिन बजट के मुद्दों पर दोनों नेता सहमत नहीं हुए और उन्होंने हाथ वापस ले लिया, जिसकी वजह से यह गठबंधन की सरकार गिर गई। तो दोस्तों इजराइल की संसद में 120 मेंबर हैं, बहुमत पाने के लिए 61 मेंबर की जरूरत होती है, लेकिन पिछले कई चुनावों में किसी भी पार्टी के इतने सदस्य नहीं जीते। यही कारण है कि यहां पर कोएलिशन पार्टी की सरकारें बनती हैं, यानी यहां गठबंधन कोएलिशन गवर्नमेंट का निर्माण हो रहा है। यही कारण है कि यहां पर अस्थिर सरकारें हैं। दोस्तों ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं, corona also reach the Antarctic, now virus on every continent. दोस्तों याद रखेंगे कि अभी कोरोना नामक महामारी, यानी यह कोरोना नामक एक बीमारी ऐसी आई है, यह ऐसी महामारी आई है कि एकदम समानता का अधिकार को पूरी तरह से प्रासंगिक कर रही है। देखिए ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग मैंने बोल दिया कि अब, अब आपके मन में आ रहा होगा कि समानता का अधिकार। तो दोस्तों पहले होता था कोई भी बीमारी होती थी तो बोलते थे अरे ये तो अमीरों की बीमारी है, ये गरीबों की बीमारी है, यह गरीब आदमी कैसे इसका प्रचा-, जो है उपचार कराएगा। लेकिन कोरोना ने क्या किया है कि किसी को भी नहीं बख्शा है, सबको बराबर का अधिकार दे रहा है। यानी किसी को भी अगर यह महामारी यह लग जा रही है तो किसी को बख्श नहीं रहा है। पहले क्या होता था, बड़े लोगों को, अमीर लोगों को बीमारी होती थी तो वो ठीक करा लेते थे, अमेरिका चले जाते थे, जापान चले जाते थे, नई नई टेक्नोलॉजी विकसित हो गई है। लेकिन यह कोरोना नामक महामारी के लिए अब कोई भी ट्रांसफर नहीं हो रहा है कि अब उनको यहाँ पर इस देश में ले जाया जाए, वहाँ अच्छी सुविधाएँ हैं। तो कहने का यही मतलब है कि इससे कोई भी महाद्वीप अछूता नहीं है। उसमें एक कड़ी और जुड़ जाती है दोस्तों, अंटार्कटिक महाद्वीप में भी यह वायरस पहुँच चुका है। तो दोस्तों अंटार्कटिक महाद्वीप पर मौजूदा चिली की सेना, अब देखिए चिली की सेना ने कहा है, तो अब जैसे ये अंटार्कटिक क्या है, इसे क्या कहते हैं, वैज्ञानिक अनुसंधानों की भूमि कहा जाता है, लैंड ऑफ साइंटिफिक रिसर्च कहा जाता है, इसे मूवेबल कॉन्टिनेंट कहा जाता है। इसे मूवेबल कॉन्टिनेंट मतलब स्थानांतरणशील महाद्वीप कहा जाता है। क्यों कहा जाता है प्यारे बच्चों, ध्यान रखना कि यहां पर बर्फ जमी होती है तो तीन महीने के लिए जब तापमान थोड़ा कम होता है तो बर्फ पिघलती है, तो यही कारण है कि इसको यह मूव करता है। तो बर्फ पिघल जाती है तो एक स्थान से दूसरे, तो इस, इस कारण इसको मूवेबल कॉन्टिनेंट कहा जाता है। इसके साथ साथ इसे श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। क्या कहेंगे इसे, व्हाइट कॉन्टिनेंट के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जैसे विश्व में यह अंटार्कटिका महाद्वीप के विश्व के कई देशों के रिसर्च सेंटर हैं, इसीलिए मैंने कहा ना वैज्ञानिक अनुसंधानों की भूमि, जिसमें हमारा भारत भी है। देखिए दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और भारती। भारती अभी 2012 में लार्समन की पहाड़ी में इसको स्थापित किया गया है। तो तीन तीन रिसर्च सेंटर हैं, दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और भारती, जिसमें से एक अब समाप्त हो गया है, यही अब जो सबसे रिसेंट है वो भारती है। इसी तरह से देखिए और भी देशों के नाम यहां पर दिख रहे हैं, रशिया का है, जापान का है, हाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं यूके का है, इसी तरह से चिली का भी है। और कौन सा है देखिए क्या कह रहा है, उस रिसर्च स्टेशन का नाम क्या है, Bernardo O Higgins research station पर 36 पॉजिटिव मामले पाए गए हैं। तो यहां पर आइए मानचित्र में हम लोग देखते हैं वह कहां है। तो ये जो है, ये, यह देख रहे हैं ना, ये चिली नाम लिखा हुआ है कि नहीं, तो यहां पर यह अवस्थित है। इसका नाम क्या है, बर्नार्डो ओ हिंगिस, ये देखिए लिखा है जनरल बर्नार्डो ओ हिंगिस, यह रिसर्च सेंटर है किसका? चिली का। तो यहाँ पर कोरोना की खबर आ रही है, तो यानी अब सातों महाद्वीपों में यह कोरोना पहुंच गया है दोस्तों। तो यह इस तरह से हमने चित्र में दिया हुआ है, अटलांटिक ओशियन, इंडियन ओशियन को, पैसिफिक ओशियन को, यानी सारे महासागरों को यह टच कर रहा है। यहाँ रोस सी है, यहाँ पर देखिएगा अमुनसमैन सी, ये सब लोग यहाँ पर खोजे थे। तो इस तरह से यहाँ कभी-कभी आ जाता है, तो इसको मैप जरूर देखिएगा दोस्तों। यहाँ पर ये जैसे United State of America south pole पर है इसका, इसी तरह से हमारे भारत का है ही, मैंने बता ही दिया, और भी देशों का है, लेकिन यहाँ पर आपको इसको याद रखना है कि यहाँ पर कोरोना पॉजिटिव पूछ लेगा कि सबसे पहले किस देश का पाया गया या कौन सा सेंटर का नाम ही दे देगा, तो ये ध्यान रखेंगे। और ये दोस्तों देख रहे हैं ना, चिली देश है, तो चिली देश पतला सा देश है, ये देख रहे हैं ना, चिली की तरह है भी दोस्तों। ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न इसके बीचों बीच गुजरती है। इसकी राजधानी दोस्तों सैंटियागो है। क्या है? चिली की कैपिटल है सैंटियागो, ध्यान रखेंगे। और इसकी, और यहां पर एक देख रहे हैं ना, वालपरासो है, यहीं से याद रखना अर्जेंटीना की राजधानी ब्यूनस आयर्स के बीच ट्रांस एंडियन रेल मार्ग, यही यो एंडीज पर्वत श्रृंखला भी है, तो यहीं पर एक दर्रा है, पास है, उसका नाम है उस पलाटा दर्रा। तो उस पलाटा पास को काट करके यह ट्रांस एंडियन रेल मार्ग बनाया गया है दोस्तों। यहाँ गुआनो पक्षी का बीट, यहाँ नाइट्रेट, फास्फोरस, ये सब खूब मात्रा में पाया जाता है। यहीं पर विश्व का सबसे ड्राइएस्ट डेजर्ट आटाकामा डेजर्ट भी है दोस्तों, ये भी बता चुका हूं। अरीका और एकीके, इसे घोस्ट टाउन कहा जाता है। पिछले कई सौ वर्षों से यहां वर्षा ही नहीं हुई है। और यहां थोड़ा नीचे जाएंगे तो यहां मेडिटेरियन क्लाइमेट पाई जाती है, भूमध्य सागरी जलवायु पाई जाती है। सबसे दक्षिणतम ये देख रहे हैं ना, पुंता एरिनास शहर है, यह धन सबसे दक्षिणतम, यह ध्यान रखेंगे। और स्टेट ऑफ मैगलेन जल संधि भी यही है दोस्तों। मैगलेन ही ऐसा था जो पूरे विश्व का भ्रमण किया था, लास्ट में फिलीपींस पहुंचते पहुंचते यह समाप्त हो गया था, वहां पर कुछ आदिवासियों ने इसको मार दिया था। अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक की ओर, यानी समाचार में विभिन्न राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व में आज एक महिला हैं, इनका आप चित्र देख रहे होंगे जो अब नहीं रही, कोरोना ने इन्हें भी अपने कह सकते हैं काल के गाल में समा गई। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे, मशहूर कवयित्री एक्टिविस्ट सुगाथा कुमारी 86 ईयर ओल्ड में निधन हुआ है। पद्मश्री से सम्मानित सुगाथा कुमारी को कोविड 19 पॉजिटिव पाई गई थी। उन्हें गंभीर निमोनिया की हालत में अस्पताल में भर्ती कराया गया था और इस डॉक्टरों ने कहा कि वह ब्रोंको पमोनिया से पीड़ित थी। इस बीमारी में फेफड़ों के हवा के थक्के में सूजन पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से वह नहीं रही। दोस्तों सुगाथा कुमारी मलयालम साहित्य के क्षेत्र में एक प्रभावशाली आवाज थी। केरल साहित्य अकादमी पुरस्कार, केंद्र साहित्य अकादमी पुरस्कार, अडक्कू जल पुरस्कार, एजुथचन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और स्वतंत्रता सेनानी बोधेश्वरन और संस्कृत की विद्वान वी के कार्त्यायनी अम्मा के घर 22 जनवरी 1934 को इनका जन्म हुआ था। तो ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचारों में। Bank of Baroda BOB has sign a MOU with defence forces. सीधे प्रश्न आ जाएगा, अभी हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने किसके साथ समझौता किया है, किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, जिसके तहत बैंक खाता धारकों को सुविधाओं के साथ साथ अनुकूलित सेवाएं भी प्रदान करेगा। बैंक ने बैंक बड़ौदा सैन्य वेतन पैकेज के माध्यम से विशेष रूप से अनुकूलित बैंकिंग सेवाओं की पेशकश करने के लिए भारतीय सेना के साथ यह मौजूदा समझौते ज्ञापन को नवीनीकृत किया है। तो यह महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बड़ौदा सैन्य वेतन पैकेज क्या है यह भी थोड़ा जान लीजिए। तो इसके तहत सेवाएं बयासी सौ से अधिक घरेलू शाखाओं और लगभग बीस हजार व्यावसायिक संवाददाता टच पॉइंट के नेटवर्क के माध्यम से बैंक के माध्यम से भारतीय सशस्त्र बलों के सेवारत और सेवानिवृत्त कर्मियों को यह प्रदान की जाएगी। तो यह भी पॉइंट ध्यान रखेंगे। पैकेज में निःशुल्क व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा कवर भी है, कुल विकलांगता कवर भी है, आंशिक विकलांगता कवर है, यह सब वायु दुर्घटना बीमा कवर है। साथ ही सेवारत कर्मियों के मामले में मृत्यु पर उच्च शिक्षा कवर, लड़की का जो बाल विवाह कवर यानी लड़की बच्चों के विवाह सहित बहुत ही आकर्षक इसमें बातें। तो इस तरह से पैकेज के तहत अन्य प्रसादों में भी सभी बैंक एटीएम में असीमित मुफ्त एटीएम लेन देन, खुदरा ऋण, विभिन्न सेवा शुल्क, यह सब व्यवस्थाएं इस बैंक ने दी हैं। अब थोड़ा सा बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में जान लीजिए। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो बड़ोदरा में है, अलकापुरी। इसके संस्थापक सयाजी राव गायकवाड़ तृतीय थे। ध्यान रखेंगे 1908 में बड़ोदरा में इसकी स्थापना की गई थी। MD and CEO Sanjeev Chadha हैं। यह बैंक ऑफ बड़ौदा का यह लोगो है, कह सकते हैं। अब बढ़ते हैं इनफाइनाइट इंडिया। दोस्तों आई सी आई सी आई बैंक ने विदेशी कंपनियों को भारत में व्यापार को स्थापित करने या विस्तार करने के लिए समर्थन देने के लिए एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म इनफाइनाइट इंडिया, ध्यान रखेंगे इनफाइनाइट इंडिया लॉन्च किया है। वन स्टॉप पोर्टल बैंकिंग समाधानों के साथ साथ मूल्यवर्धित सेवाओं जैसे कि एक व्यावसायिक इकाई, कॉर्पोरेट फाइलिंग, लाइसेंस, पंजीकरण, मानव संसाधन सेवाओं, अनुपालन, कराधान को शामिल करेगा। तो यह काफी महत्वपूर्ण पहल है किसकी? आईसीआईसीआई की। तो infinite India initiative bringing foreign investment to India, यानी जो विदेशी इन्वेस्टमेंट है उसको भारत में यह लाभ मिलेगा। तो ये भारत में लॉन्च किया गया है इनफाइनाइट इंडिया ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों, भारत में व्यापार को और मजबूती प्रदान करने के लिए। तो ये बिंदु भी है इसको। अब बढ़ते हैं पुस्तकें और पुरस्कारों में। दोस्तों हम लोगों ने आज पुरस्कारों, पुस्तकों और पुरस्कारों में पुस्तकों को लिया, वो भी प्राचीनतम पुस्तकों को। जैसे कि पहला आप देख सकते हैं अष्टाध्यायी, इसके रचयिता पाणिनि हैं।
तो संस्कृत व्याकरण का सबसे प्राचीनतम यह ग्रंथ है। प्राचीन भारत के गणराज्यों के बारे में इसमें चर्चा की गई है, पाणिनि ने की है। फिर रामायण, वाल्मीकि जी, इनको रत्नाकर के नाम से जाना जाता था, एक डाकू थे और रामायण जैसे ग्रंथ का इन्होंने निर्माण कर दिया। महाभारत, वेदव्यास, और इसके बाद जो है अर्थशास्त्र चाणक्य, जिन्हें विष्णुगुप्त कौटिल्य के नाम से जाना जाता था। और दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कह सकते हैं फैक्ट है इनके इस किताब के लिए कि 1909 के मैसूर विश्वविद्यालय के लाइब्रेरियन साम शास्त्री ने, ये ध्यान रखिएगा, साम शास्त्री ने, किसने? साम शास्त्री ने कब? 1909 में मैसूर विश्वविद्यालय के लाइब्रेरियन ने खोजा और 1915 में अंग्रेजी में इसका अनुवाद किया था अर्थशास्त्र का। इसमें दोस्तों राजनीति के बारे में इस पुस्तक में दिया गया। इसी तरह से पतंजलि महाभाष्य, यानी पुस्तक पत, जो है पतंजलि लेखक हैं महाभाष्य के, पुष्यमित्र शुंग के दरबार में था और इसने शुंग के द्वारा किए गए अश्वमेध यज्ञ में मुख्य पुरोहित की भूमिका निभाई थी। और दोस्तों ये जो है कह सकते हैं कि इसमें महाभाष्य में क्या है, अष्टाध्यायी की व्याख्या की गई है। इसी तरह से गीत गोविंद जयदेव की रचना है, याद रखेंगे। इसमें जो है राधा कृष्ण के संबंधों में पहली बार गान रूप में, इसको गाने के रूप में प्रस्तुत किया गया था, 11वीं शताब्दी की है दोस्तों। फिर पृथ्वीराज रासो चंद्र वरदाई, तो उसी समय एक और भी है विजय की, या विजय जयानक की है, हाँ विजय कह सकते हैं विजय रासो, तो यह ध्यान रखेंगे। और रजत रंगिणी कल्हन, ये याद रखिएगा, कल्हन यह कश्मीर का इतिहास, भारत का पहला ऐतिहासिक ग्रंथ है। और इसी तरह से हर्षचरित कादम्बरी, ये दोनों बाण भट्ट की किताब है दोस्तों, इसे ध्यान रखेंगे। हर्षवर्धन के बारे में इसमें चर्चा की गई है। तो ऐसे ही 10-10 पुस्तकें, 8-8 पुस्तकें, 5-5 ऐसे याद करते रहा करिए। अब हम लोग बात करेंगे खेल समाचारों की। Nital Narang became the first female president of the Indian softball federation. दोस्तों भारतीय सॉफ्टबॉल महासंघ ने नीतल नारंग को अपना अध्यक्ष चुना है और पहली बार है किसी महिला को इस महासंघ का अध्यक्ष बनाया गया है। तो यह ध्यान रखेंगे किसका स्थान लेंगी, गुरमीत सिंह सोढ़ी का। तो वह पहले भी भारतीय सॉफ्टबॉल जो सॉफ्टबॉल महासंघ है उसकी उपाध्यक्ष थी, उन्होंने काफी सुधार किया, तो अब जो है इनको अध्यक्ष इसका बना दिया गया है। फैक्ट है, याद रखेंगे। Messi became player to score 644 goal for a club. दोस्तों यह जो है पेले का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। लियोनेल मेसी ने बार्सिलोना के लिए अपना 644वां गोल दागा है। अब वो किसी एक क्लब के लिए सर्वाधिक गोल करने वाले प्लेयर बन गए हैं। इस दौरान लियोनेल मेसी ने लीजेंड पेले को पछाड़ दिया है। दोस्तों पेले महानतम खिलाड़ी, उसको फुटबॉल का शहंशाह कहा जाता था। ध्यान रखेंगे दोस्तों, ब्राजील का खिलाड़ी है पेले। 1940 में उसका जन्म हुआ था दोस्तों पेले का। पेले का 1940 में जन्म हुआ था, याद रखेंगे ब्राजील में मिनास गेरास, और मिनास गेरास लौह अयस्क के लिए भी जाना जाता है। ऐसे कनेक्ट करके पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा प्यारे बच्चों। इसे फुटबॉल के शहंशाह के रूप में शहंशाह पेले बुला करके बुलाया जाता था दोस्तों। तो यह ब्राजील के महानतम फुटबॉलर में से एक थे पेले साहब, तो उनकी बराबरी इन्होंने कर ली है। मेसी ने 749 मैच में 644 गोल दागे हैं। पेले ने ब्राजीलियन क्लब सांटोस के, सांटोस वहां पर शहर भी है ब्राजील में, सैंटोस को कॉफी पोर्ट के नाम से जाना जाता है। 656 मैच में ही 600, सोचिए ये सात सौ उनचास मैच लिए, 656 मैच में ही 643 गोल दागे थे। तो मेसी ने record Barcelona versus Real Valladolid match में बनाया है। तो ये ध्यान रखेंगे, ये मेसी का पिक्चर है। अब बढ़ते हैं दोस्तों महत्वपूर्ण दिवस में, नेशनल कंज्यूमर राइट डे आज है, 24 दिसंबर को मनाया जाता है हर साल। दोस्तों यह 24 दिसंबर 1986 को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम विधेयक पारित किया गया था। इस अधिनियम के तहत अब कोई भी उपभोक्ता अनुचित व्यापार की शिकायत कर सकता है। उपभोक्ता दिवस को वर्ष 2000 में पहली बार मनाया गया था। इसके अलावा हर 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, ये भी ध्यान रखना, दूसरा पॉइंट भी। और साल 2020 का जो राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस का जो थीम है सस्टेनेबल कंज्यूमर रखा गया है, तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं let us talk about some important fact में। दोस्तों आज हमने विश्व के 10 प्रमुख खनिजों यानी प्रोड्यूसिंग कंट्री, यहां पर थोड़ा सा मैंने थोड़ा गलत हो गया, इसको ठीक कर लीजिएगा। World 10 largest mineral producing country, यहां देखिए भंडार लिख गया, इसको ठीक कर लीजिएगा प्लीज। यहां पर लिख दीजिएगा उत्पादक यानी उत्पादन करने वाले देश, हाँ प्रोडक्शन। देखिए दो तरीके से आपको पढ़ना, आज हमने उत्पादन के आधार पर बताया है, फिर अगले दिन हम भंडारण के आधार पर भी बताएंगे खनिजों को। तो आज 10 खनिजों को लिया है, जिसमें सबसे पहला है लोहा। तो लोहा में, आयरन में प्रथम स्थान किसका है? चाइना का है। दूसरा स्थान ऑस्ट्रेलिया का है, तीसरा स्थान ब्राजील का, अभी बताया ना लॉयस, तो ब्राजील में जो है मिनास गेरास है। यहाँ पर चीन में जो है जो मंचूरिया वाला प्रांत है वहां पर भी यहाँ जो है लोहा पाया जाता है और विश्व का प्रथम स्थान है। इस तरह ऑस्ट्रेलिया में पिलबारा, इताबारा स्थान है। भारत में सिंहभूम, कुद्रेमुख, बैलाडीला की कान छत्तीसगढ़ की, ये सब लोहे की प्रमुख खाने हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। इसी तरह से तांबा में आ जाइए, चिली है विश्व में प्रथम स्थान पर, अभी चर्चा किया था, चिली की राजधानी सैंटियागो है। चिक्वी कमाटा विश्व की सबसे बड़ी तांबे की खान है, इस तरह चीन दूसरे स्थान पर है। पेरू भी चिली के ऊपर ही है दोस्तों, इसकी राजधानी लीमा है। और चौथे स्थान पर संयुक्त राज्य अमेरिका है। इस तरह से मैग्नीज, देख रही है यहाँ पर दक्षिण अफ्रीका में सबसे ज्यादा, दूसरे नंबर पे चीन है, ऑस्ट्रेलिया, गैबन। बॉक्साइट में याद रखना दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया में वीपा खान है, विश्व की सबसे बड़ी बॉक्साइट की खान। दूसरे नंबर पे चाइना है, तीसरे पे ब्राजील है, चौथे पे गुयाना है। गोल्ड में दोस्तों चीन नंबर एक पे आ गया है। ऑस्ट्रेलिया में बता चुका हूं कालगुर्ली कूलगार्डी सोने की खाने हैं। रूस में भी है, याद रखिएगा, रूस तीसरे नंबर पर आता है, चौथे नंबर पर संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला है छठवां जो जिंक, जस्ता, चीन नंबर एक पर है, पेरू दूसरे नंबर पर है, ऑस्ट्रेलिया तीसरे नंबर पर, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो दोस्तों सीसा, तांबा, जस्ता, चांदी, वहां पर ब्रोकन हिल है ऑस्ट्रेलिया में, कई बार आप लोगों की परीक्षाओं में आया हुआ ब्रोकन हिल, तो वहां पर माउंट ईसा, तो ये सब पाए जाते हैं, सीसा, तांबा, जस्ता वहां पाए जाते हैं, ठीक है। इसी तरह से चांदी, सिल्वर, मैक्सिको, यहां चिहुआहुआ खान है, विश्व की सबसे बड़ी चांदी की खान है। चीन दूसरे नंबर पर है, पेरू तीसरे नंबर पर है, ऑस्ट्रेलिया चौथे नंबर पर है। और भारत में चांदी राजस्थान में होता है। कोयला दोस्तों चीन नंबर एक पर है, दूसरे पे संयुक्त राज्य अमेरिका है, तीसरे पे हमारा भारत है। और कोयले में जैसे छोटा नागपुर पठार क्षेत्र है, याद रखना, गोदावरी यानी सब नदी घाटी क्षेत्रों में कोयले के निक्षेप। और भारत में 98% गोंडवाना क्रम की चट्टानों का कोयला पाया जाता है। चार प्रजातियां कोयले की होती हैं, एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट और पीट। तो भारत में सबसे ज्यादा बिटुमिनस प्रकार का कोयला पाया जाता है। चीन में सबसे ज्यादा लिग, याद रखना, एंथ्रासाइट सबसे अच्छी क्वालिटी का कोयला होता है। एंथ्रासाइट में कार्बन की मात्रा 85 प्लस होती है, बिटुमिनस में 75 प्लस होती है। लिग्नाइट को ब्राउन कोल कहा जाता है, हमारे तमिलनाडु के नेवली में पाया जाता है दोस्तों, याद रखना। तो उसमें 55% कार्बन की मात्रा होती है। और चौथा जो पीट कोयला है उसमें लेस देन 40% कार्बन की मात्रा होती है। ऑस्ट्रेलिया में न्यू साउथ वेल्स, हंटर घाटी कोयले के लिए जानी जाती है दोस्तों, याद रखना। इसी तरह से यूरेनियम में कजाकिस्तान नंबर वन पर आ गया है दोस्तों। कनाडा पहले हुआ करता था, यूरेनियम सिटी कहाँ है? कनाडा में है, दूसरे नंबर पर है। ऑस्ट्रेलिया में विश्व का सबसे बड़ा रिजर्व भी यूरेनियम, 27% से अधिक यूरेनियम ऑस्ट्रेलिया में ही पाया जाता है। और नाइजर यह अफ्रीका महाद्वीप का देश है। हमारे भारत में बात की जाए तो जादू गुड्डा की खान, हाँ कहाँ है? झारखंड में है। इसी तरह से डोमियोटास मेघालय में है दोस्तों, याद रखेंगे यूरेनियम पाया जाता है। इसी तरह से थुमलापल्ली है आंध्र प्रदेश में, यहां भी पाया जाता है। इसी तरह राजस्थान के रोहिला नामक स्थान पर 5000 टन जो है यूरेनियम पाया गया है। इसी तरह से उत्तर प्रदेश के ललितपुर झांसी वाला जो क्षेत्र है वहां पर भी यूरेनियम के भंडार पता चले हैं, तो ध्यान रखेंगे। अब आते हैं मिनरल ऑयल, सऊदी अरब नंबर एक पे, संयुक्त राज्य अमेरिका दूसरे नंबर पे है, तीसरे पे रूस है और चौथे पे चीन है, यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो इस तरह से यह आज हमने बात की और इसी तरह से हम लोग उत्पादन और रिजर्व दोनों की चर्चा करते रहेंगे। और साथ-साथ दोस्तों परसों हम लोगों ने लोक नृत्य किया था, उसके लिए क्षमा चाहता हूं। एक लावनी जो है मेघालय, वहां पर लोह नृत्य होता है, तो इसी वजह से थोड़ा सा मुझसे फिसल गया था, इसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूं, सॉरी इसके लिए। ध्यान रखिएगा, लावनी जो है महाराष्ट्र का लोक नृत्य है, वह गलती से निकल गया था, तो ध्यान रखिएगा। हम लोग भी कहते नहीं मानव ही हैं, कहीं ना कहीं कभी-कभी गलतियां हो जाती हैं, तो इसके लिए आप लोग गलत हुआ इसके लिए सॉरी, उसको ठीक कर लीजिएगा। अब आते हैं हम लोग आपके सेक्शन में, जो कि आप लोग लगातार तहलका मचाए हुए हैं और बहुत ही अच्छा उत्तर देते हैं। दोस्तों मैं बहुत ही खुश होता हूं आप लोगों के इस जो यह सेक्शन को आप जो इतनी जल्दी से और इतना सीरियसली ले रहे हैं, और निश्चित रूप से आपकी परीक्षा में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। तो आइए एक एक करके पहले देखते हैं किन किन लोगों ने आज उत्तर देने का प्रयास किया है। सबसे पहले तो आज उत्तर देने वालों में बहुत सारे लोग आज आ गए हैं। हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तर देने वालों में सूरज उपाध्याय, ज्ञान रंजन साहू, सारा आनंद, विवेक सिंह, ओलेक सिन्नू और गोपाल चौहान, राजेश कुमार, स्वैपी सोनू, संतोष कुशवाहा काफी दिन बाद आए हैं, गोपाल कृष्ण बेहरा, आदित्य चैरवाल, अभिषेक अचवाले, विजय कुमार, अंजलि कुमारी, मधु आशुतोष, नामपल्ली साई रामाकृष्णा, सुकन्या जेना, नीलम सिंह, राजेश कुमार, इसके साथ साथ संजय नेगी, सिटी सॉल्यूशन, प्रमोद कुमार, श्वैपी सोनू, प्रतीक गंडोत्रा, यशोदा कृष्णा, इन सब लोगों ने भी कमेंट किया है। तो दोस्तों ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देने का प्रयास करें और बहुत ही अच्छा उत्तर आप लोग दे रहे हैं। आज आप लोगों के सामने पहला क्वेश्चन है, जल्लीकट्टू किस राज्य का लोकप्रिय खेल है? तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने मध्यम दूरी की जमीन से हवा में मार करने वाली missile M R S A M किस देश के सहयोग से बनाया है? अमेरिका, रूस, इजराइल या फ्रांस? दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, केरल सरकार ने भारत के पहले लिंग डाटा हब की स्थापना के लिए किससे समझौता किया है? संयुक्त राष्ट्र महिला, विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष या एशियाई विकास बैंक? नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेंजामिन नेतन्याहू किस देश के प्रधानमंत्री हैं जहां सरकार गिर गई है? ब्रिटेन, इजराइल, ईरान या सऊदी अरब? नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंटार्कटिक महाद्वीप में किस देश के अनुसंधान केंद्र पर कोरोना मरीज पाए गए? ब्रिटेन, भारत, चिली या अमेरिका? नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पद्मश्री से सम्मानित सुगाथा कुमारी किस राज्य से थी? अभी कोरोना से उनकी मृत्यु हो गई है। दोस्तों तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र या मध्य प्रदेश? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा ने किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? भारतीय नौसेना, भारतीय वायुसेना, इसरो या डीआरडीओ? यानी recently Bank of Baroda has signed a memorandum of understanding with whom? जल्दी से बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 22 दिसंबर, 23 दिसंबर, 24 दिसंबर और 25 दिसंबर।
नेक्स्ट है, पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? चंद्रवरदाई, जयानक, पदमगुप्त, हेमचंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? कनाडा, कजाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया या चाइना? तो इन उत्तरों को शीघ्र आप लोगों को देना है और लगातार आप लोग उत्तर दे, देते जा रहे हैं। आशा करता हूं कि आगामी परीक्षाएं आप लोग जरूर सफल होंगे। और दोस्तों, आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ-साथ अपने दोस्तों को भी बताएं जो भी इसका, वो लोग भी इसका लाभ ले सकें। Thank you दोस्तों।